साथियों जय भीम, मैं हूं हितेश और आप देख रहे हैं द थिंक। आज हम आए हैं भीमनगर के इस ग्राउंड में। इस ग्राउंड में एक अभियान चलाया जा रहा है जो कि रन फॉर कॉन्स्टिट्यूशन है। तो इस अभियान का क्या महत्व है और साथ ही आज है संविधान दिवस, तो इस संविधान दिवस के अवसर पर आइए हम बात करते हैं कुछ युवाओं के साथ में कि आज के दिन का क्या महत्व है और रन फॉर कॉन्स्टिट्यूशन का ये जो अभियान चला रहे हैं इसका क्या उद्देश्य है, कि आज के दिन का क्या महत्व है।
आज का दिन का ये महत्व है कि जो डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर ने संविधान लिखा है उसके बारे में एकजुट करना और लोगों से कांटेक्ट करना कि ये संविधान बस एससी लोगों के लिए नहीं है, ये सभी लोगों के लिए, ये जो गलतफहमी रहती है सबको बताना, यही है बस।
मतलब इनका कहना यह है कि संविधान के बारे में जनजागृति करना, जो लोगों के दिमाग में जो सोच है कि संविधान किसी एक ही जाति विशेष और एक ही समुदाय के लिए लिखा है, ये बिल्कुल गलत है। इस सोच को हमें आगे बढ़ाकर लोगों तक के पहुंचाना है। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आप जो रन फॉर कॉन्स्टिट्यूशन ये जो अभियान चला रहे हैं इसका क्या उद्देश्य है?
हमारा उद्देश्य है कि सभी जो युवा वर्ग है और सभी भारतवासी के जो लोग हैं उनमें संविधान का अवेयर करना, अवेयर करना, क्योंकि आज, आज क्या हो रहा है, हम जो कुछ भी पा रहे हैं, हम जो कुछ भी आगे बढ़ रहे हैं, हम जो कुछ भी सक्सेस पा रहे हैं, वो सब संविधान की बदौलत है। अगर आप सभी को पता है, अगर भारत देश में अगर संविधान नहीं होता, जैसे किसी और देश का संविधान होता तो आज भारत इतना यूनाइटेड नहीं रहता। आज तक भारत में इतनी विविधता है, अलग-अलग जाति धर्म के लोग हैं, तब भी इतने सालों से भारत जो यूनाइटेड है वो है सब संविधान के कारण। और अगर एक शायर ने भी कहा है, अगर भारत संविधान के इसमें यानी अभी तो सिर्फ वो सेवेंटी सिक्सटी परसेंट अप्लाई कर रहे हैं या फिफ्टी परसेंट वो अपने काम से संविधान को अप्लाई कर रहे हैं। जब भारत पूरे तौर से हंड्रेड परसेंट संविधान को अप्लाई करेगा तो आज ये अमेरिका से भी आगे हो जाएगा। इसलिए हमें संविधान की अवेयरनेस करना बहुत ज़रूरी है। सभी जाति धर्मियों को लोग एक ही एक ऐसी चीज़ है संविधान जो सभी देश को जोड़ती है, तो हमारा सिर्फ अवेयर करने का काम है संविधान के।
इनका कहना यह है कि संविधान ने जो है सभी जाति धर्मों को एक माला में पिरो कर रखा हुआ है और संविधान को जो है हमें आज लोगों तक के पहुंचाना है। और इसके साथ ही जो संविधान है उस देश को, देश के संविधान को पूरी तरह से यहाँ पर लागू नहीं किया गया है। मैं कुछ युवाओं से ये पूछना चाहता हूँ कि अभी तक के देश में पूरी तरीके से संविधान लागू क्यों नहीं किया गया है?
संविधान लागू क्यों नहीं किया गया है?
पूरी तरीके से।
हाँ, तो कैसा है कि संविधान डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर एक्चुअली संविधान जो है वो डायरेक्टली कनेक्ट है भारत देश से, ना कि पर्टिकुलर कोई आ, कोई समाज से। फिर भी डायरेक्टली ये डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर से कनेक्टेड है क्योंकि डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर इन्होंने ही उसे कंप्लीट करने के लिए अपना योगदान सबसे ज़्यादा दिए हैं। और डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर यह एक दलित समाज से बिलोंग करते हैं। तो बहुत से समाज को और भी कंफ्यूजन है कि ये डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ये दलित समाज से है, इसीलिए बाकी के सभी जो धर्म के जो लोग हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को एकदम निगलेक्ट करते हैं और उसको लागू करने की उनकी इच्छा नहीं है। तो फिर भी अगर देश को देखते हुए कहे तो ये उन संविधान के हिसाब से ही चलता है, बट फिर भी लोग उसको अपोज़ करते हैं, उसको मानते नहीं हैं। आज की आज की सिचुएशन कि संविधान जो है वो सभी सभी लोगों ने सेलिब्रेट करना चाहिए, बट फिर भी बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि आज एक्चुअली होता क्या है। छब्बीस जनवरी पंद्रह अगस्त जैसे बड़े लेवल पर सेलिब्रेट होता है, वैसे लेवल पर ये कॉन्स्टिट्यूशन डे भी सेलिब्रेट होना चाहिए। इसीलिए हम आज एक step towards run of constitution day करके सेलिब्रेट कर रहे हैं।
इनका कहना यह है कि भारतीय संविधान का जो ये जो दिवस है इसको राष्ट्रीय पर्व दिवस घोषित करके इसको जैसे 26 जनवरी 15 अगस्त है इसके जैसा सेलिब्रेशन करना चाहिए। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, ये जो रन फॉर कॉन्स्टिट्यूशन है, हमें इस ऐसे अभियानों की क्यों ज़रूरत पड़ रही है? क्या अभी तक देश में पूरी तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन को लागू नहीं करा गया है?
मेरे हिसाब से अभी भी लोगों को आज़ादी पूर्णतः नहीं मिली है।
नहीं मिली।
क्यों नहीं मिली है? क्योंकि जो भारत का संविधान जो डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी ने लिखे है, वो उस उसको जब वो व्यवस्थित तरीके से पूरी तरीके से इम्प्लीमेंट होगा तभी इस भारत के देश को लोगों को पूर्णतया से आज़ादी मिलेगी।
आपने अभी कहा कि भारत का जो संविधान है वो पूरी तरीके से लागू होगा तभी इस देश के लोगों को वास्तविकता में आज़ादी मिल पाएगी। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि किस विचारधारा के लोग यहाँ पर इस देश के सरकार में बैठेंगे तब ये जो है पूरी तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन लागू होगा?
आ, किस विचारधारा के लोग जब आ, सब देश बैठेंगे
हाँ, देश में अगर बैठेंगे या फिर सरकार में आएंगे, क्योंकि अभी तक के कांग्रेस भाजपा की जितनी भी सरकार है उन्होंने सिर्फ संविधान को अपने मतलब के लिए यूज़ किया। बाबा साहब ने क्या कहा था कि संविधान कितना ही अच्छा क्यों ना हो, चलाने वाले लोग बुरे तो संविधान अंत में बुरा होगा। तो आज देश में वैसा ही हो रहा है।
बराबर।
तो मैं आपसे यही जानना चाहता हूँ कि किस विचारधारा के और किस आइडियोलॉजी के लोगों की ज़रूरत है देश को जो कि संविधान को पूरी तरीके से लागू कर सके।
आइडियोलॉजी की बात करें तो जो आ, जो समता, स्वतंत्रता, बंधुता, इन तीन चीज़ों को साथ में लेकर चलेंगी तो ही मुझे ऐसी लग रहा है कि इस देश की जनता को पूर्णतया से स्वतंत्रता मिलेगी।
और जो भी है डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर, फुले शाहू आम्बेडकर, इनकी विचारधारा को लेकर चलते हैं और जो इस देश की जो सामान्य जनता उनके सुख दुख को लेकर मीन्स उनके लिए कौन सी योजना उनको फ़ायदेमंद हो सकती है, छोटे से लेकर बड़े व्यक्ति को अभी एक्चुअल में किस चीज़ की ज़रूरत है, अगर उसको ध्यान को मतलब उनके आ, उनके चीज़ मतलब उनको ध्यान में रखते हुए जो भी आ, पार्टी अगर से सपोर्ट में आती है तो ही व्यवस्थित तरीके से संविधान लागू होगा।
संविधान लागू होगा। इनका कहना यह है कि फुले शाहू बाबा साहब अंबेडकर इनके विचारों के जब लोग संसद में जाएंगे, जब लोग विधानसभा में जाएंगे, तो पूरी तरीके से इस देश का जो है कॉन्स्टिट्यूशन जो लागू होगा। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि हमारे देश में कुछ अराजक तत्व है जो कि संविधान को तहस नहस करने की बात करते हैं। आपको याद होगा कि 9 अगस्त 2017 के दिन दिल्ली के जंतर मंतर मैदान पे संविधान की प्रतियां जलाई गई। तो इन अराजक तत्वों से हमें निपटने के लिए हमने क्या करना चाहिए?
पहली बात तो जो भी अराजक तत्व इस देश में चल रहे हैं या फिर हमको दिखाई दे रहे हैं, उस चीज़ को हम अपने लेवल पर कैसे ख़त्म कर सकते हैं, या फिर कैसी हम एक्टिविटीज़, या फिर जैसे आपने बताया कि जंतर मंतर में कॉन्स्टिट्यूशन की प्रतियां जलाई गई थी, तो उस एक्टिविटी को काउंटर हम कैसे अपनी एक्टिविटी से कर सकते हैं, तो उसी के तरह एक एक पहल, इसलिए हमने रन फॉर कॉन्स्टिट्यूशन ये एक्टिविटी निकाली है, जिससे वो लोग जो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं या फिर वो लोग जो अराजकता देश में फैला रहे हैं, उस अराजकता को हम अपने पॉजिटिव एटीट्यूड और अपनी पॉजिटिव एनर्जी के साथ दूसरों उनके आगे उनको नीचे गिराकर हम अपने आगे अपने समाज को अपने देश को आगे ले जा सके।
मतलब इनका कहना यह है कि अगर किसी को हराना है तो उसे काउंटर करने से बेटर है कि उनकी जो लाइन है उस लाइन से हमें बड़ी लाइन खींचनी होगी। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि ये जो आपका रन फॉर कॉन्स्टिट्यूशन है, इस ऐसी बहुत सारी समितियां बनी है देश में कि जो संविधान बचाओ कृति समिति, अभी आपने जो रन फॉर कॉन्स्टिट्यूशन, ऐसे बहुत से जो है विभिन्न विभिन्न संगठन है जो देश में काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी देश के संविधान की जो है तहस नहस इस देश में हो रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं हम हमारा जो एक स्टेप है वो रोड पर दौड़ने से या फिर रोड पर जन जागृति करने से ये तो आएगा ही, लेकिन जब हमारी पूरी ताकत, हमारे लोग जब तक के संसद में नहीं जाएंगे, जब तक के संसद में संविधान के लिए बात नहीं रखेंगे, तब तक के संविधान बचने वाला नहीं है। इस विषय पर आप क्या कहना चाहेंगे?
जी, आपने जो कहा है कि जब तक हम सभी संसद तक अपने लोग नहीं भेज सकते, भेज भेजे जाते, तब तक के बदलाव नहीं आएगा, ये बात आपकी बहुत सही है और मैं आपसे हंड्रेड परसेंट सहमत हूँ। पर मेरा नज़रिया सारी चीज़ों को देखने का अलग है, सबका अलग अलग वे होता है देखने का।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उस हिसाब से मैं सोचती हूँ कि मैं अपने लेवल पर मैं संसद तक नहीं पहुँच सकती, मैं जो संसद में पहुँचने वाला है उसको वोट दूंगी, उसको सपोर्ट करूंगी और उस चीज़ के लिए मैं हर दम हर दम और मेरी टीम एसीएस के हर दम हम रास्ते पे खड़े रहते हैं, हर दम हम उनको सपोर्ट करते हैं। बस ये हमारा स्टेप ये है कि हम एज अ यूथ या as Ambedkarite youth, as a Indian youth, हम कैसे लोगों तक जन जागृति फैला सकते हैं। और ये जो रोड पे एक्टिविटीज़ आज हो रही है या फिर हम इतने दिनों में जो भी एक्टिविटीज़ हम लोग इतने सालों से कर रहे हैं, दस साल से हम कार्यरत हैं, जब हम छोटे थे तब से हम कार्यरत हैं, तो जो भी एक्टिविटीज़ हम लोग आज तक करते आ रहे हैं उसका रिजल्ट हम कहीं ना कहीं इलेक्शंस में बड़े लेवल पर ना हो सके पर छोटे लेवल पे हम देख पा रहे हैं। और यही छोटी-छोटी एक्टिविटीज़ को जुट एकजुट करके हम संसद तक एक दिन जरूर अपना सत्ता हासिल करेंगे।
इनका कहना यह है कि हमें जो है हमारा अभियान अभी छोटा है, लेकिन इसका कहीं ना कहीं पॉजिटिव मैसेज, मतलब ज़ीरो से हीरो बनने का काम है और नगर परिषद से संसद का जो रास्ता है ये तय करने की बात इन्होंने यहाँ पर कही है। मैं आपसे अंत में यही पूछना चाहता हूँ कि आप जनता को, और आप एक स्टूडेंट हैं तो आप सारे स्टूडेंट्स को आप क्या मैसेज देना चाहोगे?
अ, सभी को मैं तो पहले संविधान दिन की शुभकामनाएं देना चाहूँगी। उसके बाद मैं यूथ, स्पेसिफिकली यूथ को ये कहना चाहूँगी कि आज यूथ को जागरूक होने की बहुत ज़रूरत है। अगर मैं आज घर पर सोई रही तो मेरे जैसे कितने लोग आज घर पर सोए रहेंगे। अगर हम सब सोए रहे तो समाज को कहीं ना कहीं सोने की आदत लग जाएंगी। हमको आज जागना होगा, कल जागना होगा, रोज़ जागना होगा, सो that हम कुछ ना कुछ समाज के लिए, अपने सोसाइटी के लिए, as a as a youth या एज अ इंडियन, एज अपनी कंट्री के लिए कुछ हम कर सके और अपने देश को एक लेवल ऊपर ले जा सके।
आज के दिन का महत्व इसको एक्सप्लेन करना मतलब एक सेंटेंस में बहुत ही हार्ड होगा, लेकिन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है आज के दिन एक संविधान सभा में दिया गया था और उसको हम बहुत मतलब जब से मतलब 26 नवंबर को एज अ संविधान दिवस हम मनाते हैं। लेकिन आज का आज का जो उद्देश्य है उसको हमने एक मतलब ये ज़्यादा बड़ी प्लानिंग नहीं है, रन फॉर कॉन्स्टिट्यूशन बहुत ज़्यादा बड़ी प्लानिंग नहीं है, लेकिन कुछ दिन पहले हमारे माइंड में थॉट आया था, हमारे सभी साथियों को मन में थॉट आया था कि हम कुछ यूनिक करें, है ना, क्योंकि अ, अ, क्योंकि मतलब ना कोई भी कोई भी अ, कोई भी त्यौहार मनाने का, जयंती मनाने का या बहुत सारी चीज़ें सेलिब्रेट करने का जो तरीका है वो बहुत ही वास्ट और बहुत ही ऐसा हो गया जो आउटकम नहीं देता, ठीक है। लेकिन आज के युवाओं को कुछ ऐसा यूनिक करना चाहिए ताकि ताकि अनादर जो कम्युनिटीज़ है वो भी हमारे हमारे पास में, हमारे साथ में इन्वॉल्व हों, क्योंकि संविधान सिर्फ हमारा नहीं है, है ना। संविधान भारत के सभी युवाओं का है, भारत के सभी नागरिकों का है। तो ये रन फॉर कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारा मूवमेंट है, इसमें से हम ये सम, ये बताना चाहते हैं लोगों को कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन ये एक समानता का, एक समानता का एक अधिकार देने वाली जो किताब है, आज उसका हैप्पी बर्थडे, ठीक है, और आज उसका हैप्पी बर्थडे सभी लोगों ने सेलिब्रेट करना चाहिए। तो ये हमारी छोटी सी जो एक्टिविटी है उसके माध्यम से हम थोड़ा सा मैसेज पूरे देश को मैसेज देना चाहते हैं कि भाई आप अपने घर पे संविधान दिन को सेलिब्रेट कीजिए।
मैं बिट्टू भाव से ये पूछना चाहता हूँ कि आज के दिन का क्या महत्व है और आप क्या मैसेज देना चाहोगे?
सर्वप्रथम मैं सभी देशवासियों को संविधान दिन की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। और जैसे कि आप इतिहास के पन्ने पलट करके देखेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि इस देश का S C S T O B C हमेशा जातिवाद का शिकार रहा है। यहाँ पर एस सी एस टी का जो संघर्ष रहा है वो पानी पीने का संघर्ष रहा है, मतलब उनको पानी तक नहीं पिया पीने दिया जाता था। इस संघर्ष से इस देश का S C S T O B C निकला है। इस देश का संविधान जिस दिन बना उस दिन स्वतंत्रता, समानता और स्वतंत्रता और समानता और बंधुत्वता की एक नई नींव रखी गई, जिसके कारण हमारे देश में एक समानता का वातावरण तैयार हुआ और उस वातावरण के तहत बहुत कुछ परिवर्तनवादी चीज़ें हुई। पर अभी कुछ ऐसी अराजकताएँ फैलाई जा रही है, कुछ मतलब अभी की जो सरकार है उसके कुछ विधायक और मंत्रियों द्वारा ये ऐसा स्टेट ऐसा स्टेटमेंट भी दिया जा रहा है कि हम इस हम सत्ता में आए हैं इस देश का संविधान बदलने के लिए।
स्टेटमेंट दिया जाता है। कुछ अराजक तत्वों द्वारा भारतीय संविधान को ख़त्म करने की, भारतीय संविधान को तोड़ मरोड़ने की जो बातें हैं सरकार के मंत्री कर रहे हैं, सरकार में बैठे हुए लोग कर रहे हैं। तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि कौन से आइडियोलॉजी के लोग हैं जो पूरी तरीके से इस देश में संविधान को लागू कर सकते हैं, जो पूरी तरीके से इस देश में कॉन्स्टिट्यूशन को लोगों तक के पहुंचा सकते हैं,
इस देश में स्वतंत्रता, बंधुत्वता और न्याय, इसकी ये जो ये जो विचारधारा है, ये जो विचारधारा है, ये ना कभी कांग्रेस फॉलो कर सकती है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि बीजेपी तो सीधा ही कहती है कि हम सत्ता में आए हैं सिर्फ संविधान ख़त्म करने के लिए, तो बीजेपी से तो हम ये उम्मीद कर नहीं सकते हैं कि वो संविधान को एक सम्मान सम्मानपूर्वक लागू करेगी।
लागू करें।
मेरे ख्याल से इस देश में अगर सही मायने में अगर संविधान कोई लागू कर सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ बहुजन समाज पार्टी है, क्योंकि इस बहुजन समाज पार्टी का पहले से ही कहना आया कहना होता है कि हम अपना घोषणा पत्र कभी नहीं निकालते। इस देश का जो संविधान है वही हमारा घोषणा पत्र है।
साथ में है द थिंक के chief editor Sandeep sir, Sandip Anand ji. मैं इनसे ये पूछना चाहता हूँ कि देश में जो है एक संविधान कहीं ना कहीं पूरी तरीके से अभी तक के लागू नहीं हुआ, इसके पीछे की क्या राजनीति थी और इसके पीछे अब आज संविधान को लागू होने के बावजूद बहत्तर साल हो रहे हैं, लेकिन फिर भी इस देश में जो है कहीं ना कहीं बहुजनों के साथ में खिलवाड़ हो रही है, उनको पूरी तरीके से न्याय और उनको पूरी तरीके से रिजर्वेशन और पूरी तरीके से अधिकार नहीं मिल रहे। तो सर, क्यों अभी तक की ये जो स्थिति हमको देखने पड़ रही है?
देखिए, पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि 1950 में 26 जनवरी को बाबा साहब अंबेडकर का जो संविधान है, बाबा साहब अंबेडकर ने जो लिखा संविधान है, वो लागू हुआ। और 1950 के बाद जितनी भी सरकारें आई, कांग्रेस हो या भाजपा हो, उनकी जो सोच है वो मनुवादी सोच है। और मनुवादी सोच जो हमने आज तक देखा है, हिस्ट्री में देखा कि मनुवादी सोच S C, S T, O B C minorities को आगे नहीं बढ़ने देती। जो वर्ण व्यवस्था के हिसाब से दबे कुचले लोग हैं, उनको उन्होंने जानवर से बदतर ज़िंदगी बसर करने का यानी करने के लिए उनको बाधित किया है ना, मजबूत मजबूर किया।
मजबूर मजबूर किया,
तो इसके कारण हम कांग्रेस और भाजपा से ये उम्मीद नहीं कर सकते, क्योंकि वो मनुवादी सिस्टम में आने वाले लोग हैं। लेकिन बाबा साहब अंबेडकर कहते हैं, हमेशा बाबा साहब अंबेडकर ने कहा है, और राज, राजनीति में जब जब बाबा साहब अंबेडकर के स्पीच आपने देखे होंगे, सुने होंगे या पढ़े होंगे, तो बाबा साहब बोलते हैं कि जाओ और अपने घरों के दीवारों पर लिख दो, तुम्हें इस देश का राजा बनना है, शासक बनना है। बाबा साहब अंबेडकर ने हमेशा शासक बनने पे बहुजन समाज को कहा है, जोर दिया है।
जोर दिया है।
और हमारे जो लोगों को अगर न्याय, हक और अधिकार चाहिए तो हमको क्या करना पड़ेगा, तो शासक बनना पड़ेगा। जो मान्यवर कांशीराम साहब भी कहते थे कि हमको इस देश का शासक बनना है, हमारा अंतिम उद्देश्य जो है वो इस देश का शासक बनना है। क्यों शासक बनना है? क्योंकि हमको हमारे न्याय, हम हमारे लिए न्याय, हम हमारे अधिकार हमको चाहिए, इसलिए हमको शासक बनना पड़ेगा। और आज तक हमको इसलिए नहीं मिले, 1950 के बाद जो हक, हक अधिकार जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे हैं, हमारे लिए बाबा साहब अंबेडकर ने ऑलरेडी लिखे हैं, वो इसलिए नहीं मिल रहे हैं क्योंकि हम शासक नहीं हैं।
तो इनका कहना यह है कि बाबा साहब अंबेडकर कहते हैं कि हमें इस देश में शासन करती जो कौम है वो बनना है। मान्यवर साहब कांशीराम भी कहते हैं कि जिस समाज का राजा होता है वो समाज हमेशा ताज़ा होता है। तो कहीं ना कहीं हमने जो है, हमारे समाज ने जो है शासक बनने पर जोर देना चाहिए, जिसके वजह से आज अगर हमारे आइडियोलॉजी के मतलब फुले शाहू बाबा साहब इनके विचारों के लोग संसद में जाएंगे तभी जाकर के इस देश में जो है कॉन्स्टिट्यूशन लागू किया है। अभी मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि देश में जो है कांग्रेस, भाजपा, ये तो मनुवादी पार्टियां हैं, लेकिन इसके, इसको छोड़ के ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसे बहुजन समाज ने चुनना चाहिए और अपनी राजनीति उन्होंने मतलब उसके माध्यम से जो है संविधान को लागू कर, कर सकती है, ऐसी कौन सी मतलब पार्टी है?
देखिए, आपने बोला कि इस देश में दो मजबूत पार्टियां हैं, एक है कांग्रेस और दूसरी है भाजपा। कांग्रेस जो है वो गांधीवादी विचारधारा की पार्टी है और बाबा साहब अंबेडकर ने हमेशा अपने अपने राइटिंग एंड स्पीचेस में हमेशा कहा है कि गांधीवादी, गांधी से और गांधीवाद से सावधान रहिए। उनकी किताबें भी हैं, मैं अपने हिसाब से नहीं बोल रहा हूँ, बाबा साहब अंबेडकर ने बहुत सारा इसमें यानी लिटरेचर भी दिया है हमको। किताब भी लिखी है, what Gandhi and Congress have done to untouchable, यानी अछूतों के लिए गांधी और कांग्रेस ने क्या किया।
कांग्रेस ने
यानी बाबा साहब अंबेडकर उसमें लिखते हैं कि आपको कांग्रेस का चवन्नी का भी मेंबर नहीं बनना है, कांग्रेस ये जलता हुआ घर है, बाबा साहब अंबेडकर ने ऐसा कहा है। तो दो ऑप्शन में से एक ऑप्शन तो ऐसे ही कट हो, कट जाता है कि कांग्रेस हम हमारी शुभचिंतक नहीं हो सकती।
कट गया,
रही बात भाजपा की, तो भाजपा यानी ओपनली चैलेंज कर चैलेंज करती है कि हम शासन में इसलिए आए हैं क्योंकि शासन में इसलिए आए हैं कि हमको संविधान खत्म खत्म करना है, है ना।
खुला चैलेंज करती संविधान खत्म करने के लिए, संविधान बदलना है। बिल्कुल
अनंत हेगड़े नाम का जो मंत्री है वो बोलता है कि हम सभी शासन में इसलिए आए कि हमको संविधान इस देश का चेंज करना है, तो दूसरा भी ऑप्शन ख़त्म हो जाता है।
खत्म करना है। हाँ,
तो हम देखते हैं कि तीसरा ऑप्शन क्या है, तो बहुजन समाज पार्टी ये हमारा हमारे लिए तीसरा ऑप्शन है, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी इस देश की राष्ट्रीय पार्टी है, पहली बात तो। दूसरी बात यह है कि वो हमेशा बोलती आ, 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 बोलती बोलने में कम विश्वास करती है, करने में ज़्यादा विश्वास करती है। और जब उत्तर प्रदेश के अंदर बहुजन समाज पार्टी की चार चार बार सरकार बनी, उन्होंने बहुजनवाद को स्थापित करने के लिए बहुत बड़े बड़े काम किए। आप जब लखनऊ के अंदर जाओगे तो महापुरुषों के नाम से बड़े बड़े स्मारक, महापुरुषों के नाम से अलग अलग 25 से 26 जिले और बहुजन समाज को उनकी सामाजिक और राजनीतिक और आर्थिक उन्नति हो, इसलिए अलग अलग बहन कुमारी मायावती ने काम किए हैं। और इसलिए बहुजन समाज पार्टी ही बहुजनों के लिए ऐसी पार्टी है जो उनके हक, अधिकार और न्याय के लिए लड़ सकती है और तभी हमारे हम इस देश के शासक बन सकते हैं।
धन्यवाद सर आपका। इनका कहना यह है कि बहुजन समाज पार्टी है जो महापुरुषों का एक आंदोलन है, ये पार्टी बाद में है लेकिन एक वैचारिक आंदोलन है जो इस देश में बहन कुमारी मायावती जी चला रही है। तो इनका कहना यह है कि इस देश में पूरी तरीके से संविधान को लागू करने वाली जो चीज़ है, संविधान को टिका कर रखने वाली जो चीज़ है, बहुजन समाज पार्टी की कर सकती है। क्योंकि उत्तर प्रदेश में जब चार चार बार बहन जी की सरकार बनती है, बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनती है, तो महापुरुषों के विचारों को सम्मान देने का काम, महापुरुषों की बहुजन जागृति लाने का काम, जिलों के नाम जो है वहाँ पर, वहाँ पर बहुजन समाज पार्टी के द्वारा और वहाँ पर कुछ हमारे मतलब महापुरुषों के सम्मान में जो काम वहाँ पर किया गया था, तो इस इन सारी बातों से ये समझ में आता है कि इस देश में बहुजन समाज पार्टी ऐसा एकमात्र ऑप्शन है जो इस देश में हमें शासक बना सकती है, हमारे देश के संविधान को सेव कर सकती है और लोगों को उनके हक अधिकार सही मायने पर पहुंचा सकती है। साथियों, संविधान दिवस के इस अवसर पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, आप हमें हमारे इस वीडियो पर कमेंट करके ज़रूर बताएं, अपनी राय ज़रूर दें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तब तक के लिए मिलते हैं, जय भीम जय भारत, बने रहे द थिंक पर।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुँचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।